हेलो चुट्रेन, कैसे आप लोग? स्टेंडर वन की इंग्लिश का लेसर नमबर वन और टू हमने पढ़ा दिया है पर कोस्चन एंसर नहीं हुआ है तो कोस्चन एंसर हम करा दे रहें आपको उसके पहले आप बुक में थोड़ा ध्यान दे कुछ चीजें हैं जो आपको टिक मार्किंग करनी है जैसे टिक दा कॉरेक्ट एंसर टिक दा कॉरेक्ट एंसर में लिखा हुआ है ग्रेंड फादर रीट्स दा नियूस पेपर, स्टोरी बुक तो नियूस पेपर पे हम लोग यहाँ टिक लगाएंगे स्टोरी बुक में नहीं लगाएंगे वन्शूद फादर इस ए फार्मर या डॉक्टर तो डॉक्टर में टिक लगाएंगे वन्शूद मदर इस ए होममेकर या फिर टीचर तो होममेकर में टिक लगाएंगे क्वीनी ड्रिंक्स दा वाटर मिल्क क्या पी रही है क्वीनी यानि बिल्ली तो ये जो है मिल्क पी रही है इसलिए इसमें मिल्क में हम लोग ठिक लगाएंगे फिर मैच दफॉलोईंग कॉलम को मिलाना है दोनों तरफ से मैच करना है तो फादर डॉक्टर है मदर होमेकर और पप का नाम टॉमी है और कैट का नाम क्वीनी है ऐसे हम लोग इसको फिर उसके नीचे चूज दा कॉरेक्ट वार्ड इन राइट एंड राइट इट इन दा ब्लैंक्स खाली जगों में जो दो आफ्चन दिये हुएं उसमें सही आफ्चन को भरना है टॉमी प्लेज वीट बॉल ट्वाइस से नहीं बॉल से टॉमी खेलता है बोबो प्लेज वीट ट्वाइस हर मदर इसे ओमेकर और यहां लिखा हुआ है ग्रैंड फादर भरेंगे टिल्स स्टोरीज ग्रैंड मदर सॉरी ग्रैंड मदर टिल्स स्टोरीज यानि दादी मा कहानिया सुनाती हैं अब इसके बाद यह जो कोश्चन आपका है यह हम अभी बोट पर बना रहे हैं और आपको समझा रहे हैं यहां कुछ तस्वीरें हैं पिक्चर से लिखा हुआ है लुक एड़ पिक्चर एंड फिल इन द ब्लैंक्स विट वर्ट गिवन बिलो वाशर मैन यानि दो भी फार्मर यानि किसान पुलिस मैन यानि सिपाई और यह पाइलट यानि जहाद उड़ाने वाला तो यह देखो गोपी इज ए फार्मर किसान है ना हल रखके हुआ है फार्मर भरेंगे मिस्टर प्यूश इज ए पाइलट आप देखें बगल में जहाद है और यह पाइलट का ड्रेस है फिर इसके बाद है मिस्टर गौरो इस ए पुलिस मैन देख रहे हैं आप पुलिस का ड्रेस है क्रिशना इस ए वाशर मैन यह वाशर मैन दो भी हैं तो आपको भर देना है इसके अलावा बाकी आपको जो कुछ करना है वो हम बता रहे हैं कोस्चन लिखा हुआ है यह है न लेस नमबर वान माई फैमिली पढ़ा चुके आपको एंसर द फॉलॉइंग कोस्चन नीचे दिये हुए परश्णों के उत्तर दें कोस्चन का एंसर दें लिखा हुआ हुआ हूँ इंट्रोट्यूसेज यू विद्ध हर फैमिली कौन आपको अपनी अपने परिवार से परिचय करा रहा है तो वन्शू इंट्रोट्यूसेज अस विद्ध हर फैमिली वन्शू है जो हमें अपने परिवार का परिचय दे रही है वन्शू के दादा जी कौन है इसे हम लोग लिख सकते हैं Mr. Omdat Sharma is Gwanshu's grandfather. और ये भी लिख सकते है, Mr. Omdat Sharma is the grandfather. What is Queenie doing? Queenie क्या कर रहे है? Queenie बिली है ना कैते? क्या कर रहे है? What is Queenie doing? Queenie is drinking milk. How many members are there in one-shoe's family? One-shoe के परिवार में कितने सदस्ट हैं? How many members are there in one-shoe's family? There are six members in one-shoe's family. इसको नस्दीक से आप देख लें. Question answer उतार लें. और याद करें. किसके बाद तुरत हम आपको दूसरे वीडियो में भेज़ देंगे. Lesson number two का answer. उसके बाद आपको फिर three पढ़ाए जाएगा. फिर मिलेंगे अगरी वीडियो में. जैहीन.